जैसा कि अभी तक हमने जाना कि अधिशोषण की जो प्रक्रिया है वह कई कारकों के द्वारा प्रभावित होती है, जैसे कि अधिशोषक की प्रकृति, अधिशोष्य की प्रकृति, प्रक्रिया के तापमान तथा गैस के दाब पर। अधिशोषक की प्रकृति में जैसे कि हमने देखा कि अधिशोषक का पृष्ठ का क्षेत्रफल जितना अधिक होता है, अधिशोषण की मात्रा उतनी ज़्यादा होती है। यही कारण है कि किसी ठोस बल्क की तुलना में उसका जो महीन चूर्ण, बारीक चूर्ण होता है, उसमें अधिशोषण की मात्रा बढ़ जाती है। इसी तरह से हम देखें जो चारकोल और सिलिका जेल होते हैं, उनकी अधिशोषण की मात्रा उनके पोरस यानी कि सरंध्र होने की वजह से होती है। इसी तरह से हमने देखा कि अधिशोष्य की प्रकृति यानी कि किसी ठोस अधिशोषक पर यदि किसी गैस का अधिशोषण हो रहा हो तो उन गैसों का अधिशोषण सरलता से होता है जिनके क्रांतिक ताप का मान अधिक होता है, क्योंकि ये गैसें अधिक मात्रा में सरलता से द्रवीभूत हो जाती हैं और इनका अधिशोषण भी अधिक होता है। इसी तरह से हमने ताप में का प्रभाव देखा कि ले शातेलिए के नियम के अनुसार जो अधिशोषण की प्रक्रिया है वह निम्न ताप पर अधिक होती है और अधिक ताप पर, ताप बढ़ाने पर, क्योंकि जब हम जानते हैं ताप अधिक होता है तो गैस के अणु दूर-दूर विचरित होने लगते हैं और ऐसे में अधिशोषण की मात्रा कम होने लगती है। रासायनिक अधिशोषण की बात हम करें तो वहाँ पर तापमान, उच्च तापमान सहायक होता है, क्योंकि वहाँ पर रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं, यौगिक बनते हैं और इस स्थिति में क्रियाकारकों को एक सक्रिय ऊर्जा की आवश्यकता होती है। चौथा जो सबसे महत्वपूर्ण कारक है जो अधिशोषण की प्रक्रिया को प्रभावित करता है वह है दाब। किसी ठोस के निश्चित द्रव्यमान के द्वारा किसी गैस की अधिशोषित मात्रा को निश्चित ताप पर द्रव के विरुद्ध जब एक कर्व के माध्यम से प्रदर्शित किया जाता है, जिसे हम अधिशोषण समतापी या एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर तापमान निश्चित रखा जाता है। और इसका सर्वप्रथम अध्ययन किया प्रसिद्ध वैज्ञानिक फ्रेंडलिक ने, और उन्होंने 1909 में अपना अधिशोषण समतापी एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म प्रस्तुत किया। फ्रेंडलिक ने स्थिर ताप पर किसी ठोस के निश्चित द्रव्यमान के द्वारा अधिशोषित गैस की मात्रा तथा गैस के दाब के बीच एक प्रयोगात्मक संबंध प्रस्तुत किया, जिसे फ्रेंडलिक का एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म कहा जाता है।
यहाँ पर आइसोथर्म या समतापी से तात्पर्य है एट कांस्टेंट टेम्परेचर, यानी कि स्थिर तापमान पर, क्योंकि हम जानते हैं कि कम तापमान पर जैसे जैसे दाब बढ़ाया जाता है अधिशोषण की मात्रा बढ़ती है, लेकिन उच्च ताप पर अधिशोषण की मात्रा कम हो जाती है। लेकिन स्थिर ताप पर अधिशोषण की मात्रा हमेशा दाब के समानुपाती होती है। यहाँ पर हम देखें कि इसके लिए उन्होंने अधिशोषण की मात्रा के लिए एक संबंध दिया x by m, जहां पर x स्थिर ताप पर किसी गैस के निश्चित मात्रा है तथा m किसी स्थिर ताप पर किसी ठोस के निश्चित द्रव्यमान है, यानी कि x by m, ये क्या हुआ, x by m किसी ठोस अधिशोषक के निश्चित द्रव्यमान द्वारा अधिशोषित गैस की मात्रा है। यदि हम x by m तथा गैस के दाब यानी कि P के मध्य यदि हम एक ग्राफ खींचते हैं तो आप देख सकते हैं हमें जो ग्राफ प्राप्त होता है ये एक कर्व वक्र की भांति प्राप्त होता है। यदि हम देखें कि इनिशियल स्टेट पर, प्रारंभिक अवस्था में जैसे जैसे दाब बढ़ाया जाता है वैसे वैसे अधिशोषण की मात्रा यानी कि x by m का मान तीव्रता से बढ़ता है। यहाँ पर हमें जो सीधी रेखा दिखाई दे रही है, स्ट्रेट लाइन दिखाई दे रही है, वह यह प्रदर्शित करती है। लेकिन कुछ समय के बाद जैसे जैसे दाब बढ़ता है वैसे वैसे ये अधिशोषण की मात्रा, अधिशोषण की दर जो है वह धीरे धीरे बढ़ती है और एक निश्चित बिंदु पर आकर, जैसे कि आप देख सकते हैं, एक निश्चित बिंदु पर आकर अधिशोषण की मात्रा बिल्कुल स्थिर हो जाती है, या हम ये कह सकते हैं कि ऐसा दिखाई देता है कि यहाँ पर अधिशोषण नहीं हो रहा है। लेकिन जैसे कि हम जानते हैं अधिशोषण एक उत्क्रमणीय प्रक्रिया है, यानी कि जितने समय अधिशोषण होता है उस समय विशोषण यानी कि डिसॉर्प्शन भी होता रहता है। और चूंकि उच्च उच्च दाब पर, इस स्थिति पर या सेचुरेशन संतृप्त अवस्था पर जितना भी ठोस का पृष्ठ क्षेत्र है वो लगभग लगभग कवर हो गया होता है, पूरी तरह से भर गया होता है और जो अवेलेबल क्षेत्र है अधिशोषण के लिए जो स्थान है वह कम हो जाता है, या या हम ये कह सकते हैं कि जितने अणु अधिशोषक की सतह पर आकर अधिशोषित होते रहते हैं उतने ही अणु अधिशोषक की सतह से बाहर निकलकर विशोषित होते रहते हैं। यानी कि यहाँ पर अधिशोषण की दर विशोषण की दर के बिल्कुल बराबर हो जाती है और इसीलिए यहाँ पर जो अधिशोषण की मात्रा है वह हमें स्थिर दिखाई देती है। और इस समय जो दाब होता है उसे हम संतृप्त दाब या सैचुरेशन प्रेशर कहते हैं। और इस तरह से इन्होंने जो इसके आधार पर फ्रेंडलिक ने अपना एक जो आइसोथर्म प्रस्तुत किया वह था x by m is equal to K P to the power one by N. और यहाँ पर हम देखें कि इस संबंध के द्वारा हम किसी भी ठोस अधिशोषक के द्वारा स्थिर ताप पर अधिशोषित गैस की मात्रा तथा दाब के बीच संबंध ज्ञात कर सकते हैं। यदि हम इसका और विस्तार से अध्ययन करें तो हम देखते हैं कि जब शुरुआत अवस्था होती है, यानी कि इनिशियल स्टेट पर या लो प्रेशर पर जब हम देखें तो यहाँ पर जैसे जैसे P का मान बढ़ता है, दाब का मान बढ़ता है, वैसे वैसे अधिशोषण की मात्रा भी बढ़ती है। यानी कि x by m is equal to ये P के समानुपाती होता है P के एक घात के, है ना, या P के प्रथम घात के। तो यहाँ पर ये प्रथम कोटि की अभिक्रिया को दर्शाता है। और इसे हम यहाँ पर जो हमारा ग्राफ है उसके प्रथम भाग के द्वारा देख सकते हैं और इसे हम यहाँ पर लिख देते हैं x by m is equal to K K P to the power one. इसके बाद यदि हम उच्च दाब पर देखें, है ना, यदि हम उच्च दाब पर देखें तो हम देखते हैं कि यहाँ पर दाब बढ़ाने पर भी अधिशोषण की मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता है, यानी कि जो अधिशोषण की मात्रा है वह दाब से स्वतंत्र होती है। यानी कि यहाँ पर x by m का मान p के शून्य घात के समानुपाती होता है, यानी कि ये शून्य कोटि की अभिक्रिया को प्रदर्शित करता है। और जो मध्य की स्थिति है, यानी कि जो इंटरमीडिएट प्रेशर वाली स्थिति जो होती है, वहां पर हम देखें तो ये x by m is equal to K P to the power one by N के बराबर होता है। यानी कि जो मध्य स्थिति होती है वहां पर अधिशोषण की मात्रा दाब के वन बाई एन, दाब के वन बाई एन घात के बराबर होती है। और यहाँ पर जो n है हमेशा एक का मान एक से अधिक होता है।
इस तरह से फ्रेंडलिक ने यह आइसोथर्म प्रस्तुत किया। यहाँ पर हम देखें कि जो आइसोथर्म है उसके द्वारा हम प्रारंभिक अवस्था तथा अंतिम अवस्था यानी कि निम्न दाब अवस्था तथा उच्च दाब अवस्था के मान भी प्राप्त कर सकते हैं। उदाहरण के लिए जब हम लो प्रेशर पर यदि हम वन बाई एन का मान एक रखें तो हमें प्राप्त होगा x by m is equal to K P one. और इस तरह से या हम इसको लिख सकते हैं x by M समानुपाती पी के, यानी कि x by M अधिशोषण की मात्रा पी के समानुपाती है। इसी तरह से हाई प्रेशर पर हम जानते हैं कि जो x by M की मात्रा पी के शून्य घात के समानुपाती है, तो यहाँ पर हम वन बाई एन का मान पी की घात शून्य रख दें तो आप देखेंगे कि हमें वैल्यू क्या प्राप्त होगी, x by m is equal to K, यानी कि स्थिरांक, जो यह दर्शाता है कि उच्च दाब पर x by M का मान यानी कि ठोस के द्वारा अधिशोषित गैस की मात्रा है ना, का मान जो है वह दाब से स्वतंत्र होता है। तो इस तरह हम देखें कि फ्रेंडलिक का जो आइसोथर्म है वह उसमें जो n बाई वन का मान है वह एक शून्य से लेकर एक के बीच पाया जाता है। और यहाँ पर जो आइसोथर्म है वह लो प्रेशर पर, कम दाब पर तो एक्स बाई एम यानी कि अधिशोषण की मात्रा तथा दाब में सही संबंध प्रस्तुत करता है, लेकिन उच्च दाब पर यहाँ पर यह उसको विस्तृत रूप से या स्पष्ट रूप से करने में, इसे स्पष्ट करने में असफल हो जाता है। यही कारण है कि हमें किसी दूसरे आइसोथर्म की आवश्यकता पड़ती है। फ्रेंडलिक आइसोथर्म में हमने देखा कि x by m is equal to K P to the power one by n में k तथा वन बाई एन एक n स्थिरांक है और यदि हमें इनकी वैल्यू पता करनी है, इनका मान पता करना है, तो हमें इनका इस का, का, आइसोथर्म का लॉग लेना पड़ेगा। तो यदि हम इनका लॉग लेते हैं तो इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, log x by m is equal to log k plus log p one by n। और यहाँ पर हम इसे इस तरह भी लिख सकते हैं, log x by m is equal to log k plus one by n log p। यदि हम इस इक्वेशन समीकरण की तुलना स्ट्रेट लाइन इक्वेशन यानी कि y is equal to m x plus c से करें तो हम देखें कि यहाँ पर हम y की तुलना log x by m से कर सकते हैं।
लॉग के की तुलना हम सी से कर सकते हैं और यहाँ पर x की तुलना हम लॉग p से कर सकते हैं तथा m की तुलना हम वन बाय एन से कर सकते हैं। और इस तरह यदि हम इसको लेकर ग्राफ प्लॉट करें, यानी कि y axis पर यदि हम log x by m लेते हुए तथा x axis पर यदि हम log p लेते हुए ग्राफ प्लॉट करते हैं तो ये हमें एक स्ट्रेट लाइन प्राप्त होती है और सरल रेखा प्राप्त होती है जो कि फ्रेंडलिक के आइसोथर्म की सत्यता को प्रमाणित करती है। यहाँ पर जो स्ट्रेट लाइन का स्लोप है, ढाल जो है, वह हमें वन बाय एन की वैल्यू बताता है तथा जो इंटरसेक्ट आप देख रहे हैं यहाँ पर अंतःखंड जो है y axis पर वह हमें लॉग के की वैल्यू को दर्शाता है और इस आधार पर हम दोनों स्थिरांकों लॉग के तथा वन बाई एन की वैल्यू प्राप्त कर सकते हैं। यदि मान लीजिए हमने ये एक वन नाइन्टी फाइव केल्विन टेम्परेचर पर ये कर्व प्राप्त किया है। इसी तरह से यदि हम तापमान बढ़ा दें, मान लीजिए हम 244 केल्विन पर ये यहाँ पर गैस की अधिशोषित मात्रा यानी कि x by M तथा प्रेशर के बीच यदि ग्राफ प्लाट करते हैं तो हमें जो ग्राफ मिल रहा है वह उसी प्रकार का है, लेकिन पहले वाले ग्राफ से नीचे प्राप्त हो रहा है। अब ये कर्व नीचे प्राप्त होने का मतलब ये दर्शाता है कि जैसे जैसे हमने तापमान बढ़ाया, यहाँ पर जो अधिशोषित पदार्थ की मात्रा है उसमें भी कमी आ जाती है। इसी तरह से यदि हम तापमान और बढ़ा दें, मान लीजिए हम तापमान 273 केल्विन कर देते हैं, तो हम देखें कि जो कर्व प्राप्त हो रहा है वो पहले के दोनों कर्व से भी नीचे जा रहा है, जो ये दर्शाता है कि तापमान बढ़ाने पर अधिशोषण की मात्रा में कमी आती है।